रेसिपी है फ्रेंड्स, ये हर घर में ज़रूर होना चाहिए। जो भी साउथ इंडियन फूड के लवर्स हैं, डोसा या इडली पसंद करते हैं, उत्पम पसंद करते हैं, तो उनको ये मसाला घर में बनाकर ज़रूर रखना चाहिए। और मेरी किचन में तो ये हमेशा अवेलेबल होता है, मैं इसको बनाती रहती हूँ। आज भी मैंने ये रेसिपी बनाई थी, gun powder घर में बनाया था, तो सोचा क्यों ना मैं बना रही हूँ, साथ साथ आपको भी दिखा दूँ और ये रेसिपी शेयर करूं। तो परफेक्ट gun powder आप कैसे घर में बना सकते हैं, इडली, डोसा, उत्पम, सब्जी, रोटी, दाल, चावल, किसी के ऊपर भी आप डालकर खा सकते हैं। आपकी सब्जी, दाल, सभी चीज़ का स्वाद 100% बढ़ जाएगा, कई गुना बढ़ जाएगा। तो किस तरह से घर में बनाना है होममेड gun powder, आइए शुरू करते हैं रेसिपी। इसके लिए सबसे पहले एक कढ़ाई ले लें, हैवी बॉटम की कढ़ाई लेकर उसमें डालें चार टेबलस्पून के करीब चने की दाल, दो टेबलस्पून उड़द की दाल डालेंगे, बिना छिलके वाली डाली है मैंने। एक चम्मच इसमें साबुत ज़ीरा ऐड करेंगे, कच्चा ज़ीरा डाला है। आधी चम्मच इसमें मेथी दाना ऐड करेंगे, जिसको कि फेनुग्रीक सीड्स भी बोलते हैं। चार से पांच सूखी हुई लाल मिर्चें डाली हैं और एक चम्मच मैंने यहाँ पर साबुत काली मिर्च के दाने डाले हैं। एक चम्मच इसमें राई या सरसों डाल दीजिए। बारह से पंद्रह लहसुन की कलियां डाल देंगे। इसके अलावा हमारे मसाले को खटास देने के लिए, बहुत ही बढ़िया टेस्ट देने के लिए इसमें ऐड करेंगे एक चौथाई कप के करीब इमली। यहाँ पर इमली के बीज मैंने पहले से निकाल कर रखे हुए हैं और ये इमली को थोड़ा सा हाथों से तोड़कर इस तरह से अलग-अलग करके हम इसमें डाल देंगे। और बेसिकली कुछ चीज़ें हम इसमें अभी और ऐड करने वाले हैं। उसके बाद में हम सारे मसालों को धीमी आंच पर भूनेंगे लगभग 10 से 15 मिनट और उसके बाद में ठंडा करके हम पीसेंगे। तो कुछ चीज़ें अभी बाकी हैं, तो सभी कुछ आप देखते जाइए। दो टेबलस्पून के करीब इसमें करी लीव्स यानी कि करी पत्ता डाल दीजिए। दो टेबलस्पून के करीब खड़ा धनिया ऐड करेंगे, साबुत धनिया डाला है, आप दो से तीन टेबलस्पून भी डाल सकते हैं। तो यहाँ पर सारे खड़े मसाले जो भी डालने थे हमने डाल दिए हैं, जिनको भी हमें रोस्ट करना था। पर अभी आप कहीं मत जाइएगा, क्योंकि इसमें कुछ चीज़ें अभी ऐड करना और बाकी है जो लास्ट में हम ऐड करेंगे, जिसका इसका कलर, इसका फ्लेवर कई गुना बढ़ जाएगा और आप इसको स्टोर भी कर पाएंगे। तो बहुत सारी टिप्स भी मैं आपके साथ शेयर करती जाऊंगी साथ साथ। तो धीमी आंच पर इसे भूनना है। अगर आप तेज आंच पर भूनेंगे तो क्या होगा, देखिए सब कुछ बहुत जल्दी जल्दी भुन जाएगा। दाल हो सकता है जल्दी से जल जाए, तो ध्यान रखना है। यहाँ पर लाल मिर्च भी भुन जाएगी तो क्रंची हो जाएगी, क्रिस्पी हो जाएगी। इस तरह से करी पत्ता भी देखिए क्रिस्पी हो चुका है। साथ ही इमली में जो भी मॉइस्चर होगा, पानी होगा, तो वो पूरा उड़ जाएगा। लहसुन में भी जितना भी मॉइस्चर होगा वो पूरा उड़ जाएगा। उसके बाद में ठंडा करके हम इस मसाले को पीस लेंगे और जब आप स्टोर करेंगे ना तो लंबे समय तक स्टोर कर पाएंगे। मसाला डोसा आपने बनाया, मैसूर मसाला बनाया, कोई भी डोसा आप बनाएं, प्लेन डोसे के ऊपर डाल के खाइए, बहुत बढ़िया टेस्ट आता है। मैं आपको क्या बताऊँ, बहुत ही ज़बरदस्त बनती है अगर आप कोई भी रेसिपी बनाएंगे इससे तो। अब देखिए मैंने सारे मसालों को ग्राइंडिंग जार में डाल दिया। एक चौथाई चम्मच के करीब मैंने इसमें हींग डाल दी। हींग का फ्लेवर बहुत बढ़िया आता है।
अब लास्ट में इसमें हम ऐड करेंगे इसको कलर देने के लिए कश्मीरी मिर्च पाउडर। बिल्कुल ऑप्शनल है डालना, यानी कि अगर आपको नहीं डालना है तो आप नहीं भी डालें तब भी चलेगा, पर अगर आपको बिल्कुल मार्केट जैसा, बाजार जैसा कलर चाहिए। एक्चुअली देखिए, जो चीज़ हमें देखने में सुंदर लगती है वो खाने में भी उसका मज़ा अलग ही आता है। तो कहा जाता है ना, पहले आंखें खाती हैं। तो देखिए यहाँ पर मैंने वन टेबल स्पून के करीब इसमें कश्मीरी मिर्च डाल दी, जो कि बिल्कुल तीखी नहीं होगी, पर हमारे मसाले को बहुत बढ़िया लाल लाल कलर देगी। और मसाला हल्का गर्म है तो इसमें ही मैंने वन टेबल स्पून के करीब नमक भी डाल दिया। वन से टू टेबल स्पून इसमें नमक डाल दीजिए, मैंने टू टेबल स्पून डाला है। और इस तरह से ढक्कन लगाकर पल्स करते हुए सभी को हमने पीस लिया है। तो यहाँ पर हमारा gun powder बनकर बिल्कुल तैयार हो चुका है। और जो सूखी लाल मिर्चें हमने इसमें यूज़ की थी तो उसकी क्वांटिटी अपने हिसाब से आप चाहे तो बढ़ा भी सकते हैं या फिर आप डिक्रीज भी कर सकते हैं, घटा भी सकते हैं। अगर आपको कम तीखा पसंद है तो आप इसमें लाल मिर्चें, सूखी लाल मिर्चें कम भी डाल सकते हैं। तो हमारा यहाँ पर हैदराबादी मसाला बनकर तैयार है, gun powder बहुत ही बढ़िया बना है। आप इसके ऊपर इससे आप स्पॉट इडली बना सकते हैं, आप मसाला इडली बना सकते हैं, आप फ्राइड इडली बना रहे हैं ना तब भी आप डालिए मैसूर मसाला डोसा, मसाला डोसा अगर आप खा रहे हैं, उत्पम खा रहे हैं, वड़े खा रहे हैं, कोई भी आप चीज़ खा रहे हैं, सब्जी आपने बनाई है सूखी, सूखे आलू आपने बनाए हैं, यानी कि अगर आपने ज़ीरा आलू बनाए हैं उसके ऊपर आप डालिए, देखिएगा कितना बढ़िया टेस्ट आता है। भिंडी की सब्जी पर भी ये मसाला बहुत बढ़िया लगता है। तो इस तरह से घर में आप एक्सपेरिमेंट्स करते रहिए, इस मसाले को आप डिफरेंट डिफरेंट चीज़ों में डाल सकते हैं, बहुत ही अच्छा फ्लेवर आता है। और मैं एक्सपेरिमेंट करती रहती हूँ फ्रेंड्स, यकीन मानिए बहुत ही यूज़फुल ये मसाला है। एक बार आप बनाकर ज़रूर देखिएगा और उसके बाद में यूज़ करके आप मुझे बताइएगा कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी। इस मसाले की खास बात यह है कि आप इसको एयरटाइट कंटेनर में भरकर रख सकते हैं, पूरे छः महीने तक स्टोर कर सकते हैं। बाहर ही रखना है इसको आपको कबर्ड में, इसको आपको फ्रिज में नहीं रखना है। तो बहुत ही बढ़िया रेसिपी है, ज़बरदस्त है, मस्त है, ट्राई ज़रूर कीजिए और फीडबैक ज़रूर दीजिएगा। Thank you so much for watching, bye.